Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको फोर फाइव ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बनाना सिखा रहे हैं। इसमें हमने प्लाजो में भी नीचे की साइड डिज़ाइन लगाया हुआ है और बीच में भी फ्रॉक के डिज़ाइन लगाया हुआ है। इसमें 80 सेंटीमीटर प्रिंट फैब्रिक हमने यूज़ किया है और 80 सेंटीमीटर प्लेन फैब्रिक यूज़ किया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये दो पीस हमने प्लाजो के लिए ले लिए हैं, जिसकी लेंथ 25 इंच है और चौड़ाई इसकी 20 इंच है। हम इसको ऐसे करते हुए डबल कर लेते हैं। यहाँ पर फोर लेयर इसकी हो गई है। अब हमें इसको चौड़ाई में आसन का टू इंच इस साइड से लेना है, जिस साइड से हमारा खुला हुआ हिस्सा है। टू इंच का इस पर आसन की चौड़ाई का निशान लगा देना है और लेंथ में हमें इसको टेन इंच रखना है। इस तरीके से करते हुए हम इस पर सीधा निशान लगा देते हैं। अब हमें इसको यहाँ से चकोर कर लेना है और आसन में हमें इसके यहाँ पर गोलाई कर लेनी है। यहाँ से हम 1.5 इंच नेफे का निशान लगा लेते हैं, जिसमें हमें यहाँ पर लास्टिक डालनी है। अब हमें इसको यहाँ से कटिंग कर देना है। ये देखिए, यहाँ से हमने इसको कटिंग कर दिया है। फ्रेंड्स, मोहरी हमें इतनी ही रखनी है क्योंकि आजकल लूज़ प्लाजो का नीचे से फैशन चल रहा है, तो इसलिए हम इसको लूज़ ही बनाएंगे। आप चाहे तो इसकी इस तरीके से शेप करके इसको नीचे की साइड से कम भी कर सकती हैं। ये देखिए, ये हमारा आसन है। आसन को हमें डबल कर लेना है और इसके ऊपर अंदर की साइड एक सिलाई लगा लेनी है। अब हमें यहाँ पर इसमें हल्के हल्के से कट लगा लेने हैं। फ्रेंड्स, ये कट लगाने ज़रूरी हैं। जब हम ये कट लगा लेते हैं तो ये साइड में से अंदर की साइड से खिंचता नहीं है, सिलाई के साथ सेट हो जाता है। और जिस साइड हमें सिलाई लगानी है, अंदर की सिलाई का सब फैब्रिक हमें उसी साइड में इसके नीचे की साइड कर लेना है, जिससे ये सिलाई में दब जाता है और अंदर की साइड से बेबी के चुभता भी नहीं है। अब एक सिलाई एक पैर की हमें इसकी और लगा लेनी है। ये देख सकते हैं, थोड़ी सी दूरी रखते हुए हमने इसमें सिलाई लगाई है।
जिससे इसका अंदर का फैब्रिक बहुत अच्छी तरीके से इसी के नीचे सेट हो जाता है और ये जल्दी से उधड़ता भी नहीं है। अब हमें दूसरा आसन भी अपना ऐसे ही तैयार कर लेना है, अंदर की साइड सिलाई लगाकर और फिर ऊपर की साइड। ये हमने 18 इंच की लास्टिक ली है। फ्रेंड्स, लास्टिक आप अपनी बेबी का मेजरमेंट लेकर उसकी चौड़ाई के हिसाब से भी लास्टिक रख देते हैं। यहाँ पर हमने जो नेफे के फोल्ड करने का निशान लगाया हुआ है और हम अपनी लास्टिक से इसको माप लेते हैं, उसके हिसाब से हम इसको थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी नेफे को कर सकते हैं। ऐसे करते हुए हमें बिल्कुल बराबर नेफा फोल्ड कर लेना है। अगर आप बिगनर्स हैं तो फोल्ड का दोनों पीस पर आप निशान लगा सकते हैं नेफा फोल्ड का, उसके हिसाब से आपका नेफा बिल्कुल बराबर मुड़ जाएगा। ये हमने यहाँ तक नेफा मोड़ दिया है और दो इंच के करीब इसको छोड़ दिया है अंदर की साइड लास्टिक जाने के लिए। अब हम लास्टिक को किसी भी चीज़ की मदद से इसके अंदर की साइड को पिरो देते हैं और पीछे से लास्टिक को हमें इसके खींचते रहना है। दूसरी साइड का जो हमारा खुला हुआ हिस्सा है उसमें को हम इसको निकाल लेते हैं। अब दोनों लास्टिक को हमें एक दूसरे के ऊपर रखते हुए इस पर सिलाई लगा देनी है। दो से तीन यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है ताकि ये लास्टिक अंदर जाकर खुले नहीं। ये हमने यहाँ पर इसको पक्का कर दिया है। अब हम लास्टिक को खींचकर बराबर कर लेते हैं और जो हमारा ये खुला हुआ हिस्सा है उसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। जब हम यहाँ पर सिलाई लगा रहे हों तो ध्यान रहे लास्टिक पर हमारी सिलाई नहीं आनी चाहिए। अब हम लास्टिक के बीच में एक सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, ये सिलाई अगर आप नहीं लगाती हैं तो लास्टिक पर ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि इससे लास्टिक सेट रहती है और कपड़े के साथ साथ बिल्कुल भी लास्टिक ख़राब नहीं होती है और ये अंदर जाकर मुड़ती भी नहीं है। नेफे में ऐसी ही सीधी लास्टिक ये रहती है। ऐसे ही पीछे की साइड से खींचते हुए हमें पूरी लास्टिक पर अपने सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए लास्टिक पर हमारी सिलाई लग गई है। अब हमने ये डिज़ाइन के लिए मोहरी में लगाने के लिए पट्टियाँ ली हैं, जिसकी चौड़ाई और लेंथ टू इंच है। इसको हम इस तरीके से दो बार फोल्ड कर लेते हैं और यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। दूसरे पीस को भी हमें ऐसे ही फोल्ड कर लेना है और हल्की सी नोक हमें पहले वाले पीस के ऊपर इसके रखनी है। फ्रेंड्स, एक बार और हम बता देते हैं। ये देखिए हमें इस पीस को दो बार फोल्ड करना है, एक बार ऐसे कर लिया है और एक बार ऐसे करना है और हल्का सा हमें पहले वाले पीस के ऊपर रखकर इसको सिलाई लगानी है।
ऐसे करते हुए हमें मोहरी से माप कर अपनी पूरी डिज़ाइनिंग पट्टी ये तैयार कर लेनी है। दोनों मोहरी के हिसाब से हम दो पट्टियाँ इसकी तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, ऐसे हमें इसका डिज़ाइन बनाना है। ये हमने देख सकते हैं पूरी पट्टी अपनी तैयार कर ली है। अब हम इसको मोहरी पर रखते हैं और ऐसे करते हुए इसको सेट करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमारी ये पट्टी डिज़ाइनिंग की लग चुकी है। एक्स्ट्रा फैब्रिक अगर आपका अंदर से कम ज़्यादा हो रहा हो तो आप उसको काट कर बराबर कर सकती हैं। ये हमने 1.5 इंच की सीधी पट्टी ली है। इसको हम इस पट्टी के ऊपर रखते हैं और जो सिलाई हमने अंदर की साइड लगाई हुई है वो सब सिलाई इस पट्टी के नीचे हमें दाब देनी है ताकि वो अंदर की साइड से ना चमके। ये देखिए हमारी पट्टी कितनी अच्छी तरीके से लग चुकी है। अब हमें इस पट्टी पर एक किनारे पर सिलाई लगा देनी है और सभी फैब्रिक भी हमारा इसके अंदर की साइड ही आना चाहिए। इस तरीके से अगर आप पट्टी लगाएंगी तो आपकी पट्टी अंदर की साइड को मोड़ने में परेशानी नहीं होगी। अब हम इसको फोल्ड करते हुए अंदर की साइड से एक सिलाई लगा देते हैं। इस तरीके से हमारी ये पट्टी तैयार हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ आप इस प्लाज़ो को बहुत आसानी से घर पर बना सकते हैं। और इस प्लाज़ो को आप अलग से भी किसी टॉप के साथ बेबी को पहना सकते हैं। ये देखिए हमारी कितनी प्यारी सी ये डिज़ाइनिंग लगकर तैयार हो गई है। इस मोहरी पर भी हमें ऐसे ही डिज़ाइन बना लेना है। दोनों मोहरी पर हमने डिज़ाइन बनाकर अपना तैयार कर लिया है। अब हम इसको ऐसे करते हुए डबल कर लेते हैं और इसके ऊपर साइड में हमें सिलाई लगा लेनी है। फ्रेंड्स, यहाँ पर आसन पर हमें हमेशा साइड की फिटिंग पर भी डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे ये बेबी के पहनकर जल्दी से खुलते नहीं हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ऐसे करते हुए हमारी ये प्लाज़ो कंप्लीट हो गया है। अब हम इस पर यहाँ पर एक सिलाई और लगा लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, फ्रॉक में भी और प्लाज़ो में भी आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी डिज़ाइनिंग इसकी बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस आप इसको घर पर ही तैयार कर सकते हैं। और इसमें बीच में यहाँ पर इसके ऊपर हम बटन रखकर लगा देते हैं। फ्रेंड्स, इस फैब्रिक में कई कलर हैं तो हम इस पर कई कलर के बटन लगा देते हैं। जो हमारे फैब्रिक में कलर हैं उसके हिसाब से। अगर आप एक कलर के लगाना चाहें, आपके फैब्रिक में एक या दो कलर हों तो आप एक दो कलर के भी लगा सकते हैं और प्लाज़ो के कलर के भी इसमें बटन लगा सकते हैं।
ये देखिए हमारी ड्रेस कितनी प्यारी सी बनकर तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।